नमस्कार है भाइयों बहनों एवं प्रिय सभी लोगों का स्वागत है इस वीडियो में। पूरे विश्व भर से सुन रहे और देख पा रहे इस वीडियो में आए सभी भाइयों का और बहनों का सबसे पहले मैं स्वागत करता हूं। दोस्तों आप सभी को बता दूं, इस समय इंडिया देश के बिहार स्टेट में एक recruitment निकला हुआ है 2024 के मार्च और फरवरी मंथ के अंदर, जो कि रहेगा KRP. KRP means की रिसोर्स पर्सन ये पोस्ट है और ये डिस्ट्रिक्ट लेवल का पोस्ट होता है, ज़िले स्तर का ये पोस्ट होता है बिहार स्टेट में। और ये अलग अलग ज़िले पर जो है बिहार स्टेट में केआरपी पोस्ट recruitment होता है, जिसको लेकर अभी आपका फॉर्म स्टार्ट हो गया है, जिसको अभी पाँच दिन फॉर्म स्टार्ट हुए हो चुके हैं, यानी कि फॉर्म चलते हुए पाँच दिन के करीब हो चुके हैं। ट्वेंटी फोर्थ ऑफ फेब्रवरी से चालू हुआ था। इसमें All India लोग एलिजिबल हैं। हालांकि इसमें notification वीडियो में आपको जैसा मैंने कहा कि सिर्फ बिहार के लोग एलिजिबल है, जैसा notice में लिखा था। आप लोग notification देखोगे तो ये करेक्शन मैं अभी कर रहा हूँ, इस वीडियो को ध्यान से देख लेना। आप लोगों ने अगर वो वीडियो देखा है तो ये करेक्शन आपको दे रहा हूँ मैं। वीडियो के सही नीचे मैंने आप लोगों का notification वाले वीडियो के सही नीचे मैंने इस पॉइंट को मेंशन भी कर दिया, चेक कर लेना। ना कि सिर्फ बिहार वाले, All India लोग इस वैकेंसी पे एलिजिबल है। कंडीशन उन्होंने साफ ये रखी है कि वो लोग जनरल से है। तो हम एक बार फॉर्म भरते समय देखेंगे क्या सही में जनरल वाले लोग फॉर्म भर पा रहे हैं। अगर सबमिट सही से हुआ तो इसका मतलब बाहर के लोग भी एलिजिबल हैं, लेकिन वो जनरल से एलिजिबल होंगे। तो ये चीज़ हम फॉर्म भरते समय देखेंगे, तो इस चीज़ पर गलती नहीं करनी है, अच्छे से देखना है इस पूरे वीडियो को। और notification वीडियो पहले जाकर देख ले, बिहार recruitment केआरपी का 534 वैकेंसियों पर notification, एलिजिबिलिटी, क्वालिफिकेशन सारा कुछ मैंने उस वीडियो में दिया है, उसको जरूर जरूर चेकआउट करें, थोड़ा उसको देख कर आए, उसमें क्या कुछ बताया जा रहा है वो समझ आ जाए तो फॉर्म भरने की तरफ इस वीडियो में आया जा सकता है आपके द्वारा, ठीक है। तो आप समझिए, पूरा इस वीडियो में बताऊंगा। बिहार स्टेट में केआरपी recruitment है, गवर्नमेंट जॉब है, ten thousand rupees per month इसमें सैलरी है और ये पोस्ट पे काम क्या होगा सारा कुछ मैंने आप लोगों को पहले ही प्रोवाइड कराया है, तो जाकर जल्दी से देख सकते हैं। इस वीडियो में आपका पूरा फॉर्म भरने का प्रोसेस दे रहा हूँ। All India लोग एलिजिबल हैं इस recruitment पे, जैसा कि मुझे अभी पता लगा है। तो मैं आपको फॉर्म भर के बताऊँगा और आप लोगों का अगर ऑल साइड, All India मतलब आउटसाइडर में भी अगर फॉर्म लग रहा है तो आप लोग इसका मतलब यह है कि इस वैकेंसी को ले सकते हो जनरल से, ठीक है। ठीक है, समझ आ रहा होगा सारा कुछ। कोई डाउट आपका हो कमेंट सेक्शन में बताया जा सकता है। इस वीडियो में हम पूरा फॉर्म भरेंगे। KRP recruit state government Bihar में recruitment है। notification यहाँ से देखा जा सकता है। apply करने के लिए क्लिक here to register पर क्लिक करना है। ये चार से पाँच स्टेप फॉलो करने हैं, इसके बाद आपका फॉर्म apply हो जाएगा, ठीक है। हम चलेंगे डायरेक्ट notification पे। ये notification आपको कवर कर दिया है पूरा, ये सारा हो चुका है। हम थोड़ा आगे बढ़ेंगे। देखिए मैंने यहाँ पे सिलेक्ट किया, मेरे को केआरपी पे apply करना है। फिर मैंने बोला एक्सपीरियंस मेरे पास इस पोस्ट के लिए है नहीं, हालांकि अगर किसी के किसी कैंडिडेट के पास भी इस पोस्ट के लिए एक्सपीरियंस है तो उसको देना चाहिए, ठीक है। एक्सपीरियंस है तो दे देना, फ़ायदा ही होगा। एक्सपीरियंस अगर है तो उसको छुपाए नहीं, दे दें। डेट ऑफ बर्थ की बात करें तो आप बताएंगे कि किस साल, मैंने बोला भाई टू थाउजेंड वन, और कौन से महीने में, यहाँ पर आपको ये बताना पड़ेगा कि कौन से महीने में, ठीक है। फिर आपको बताना पड़ेगा किस दिन में, यानी कि मैंने अपना एज दे दिया 28 अक्टूबर, ये एज दे दिया है पूरा, बर्थ ईयर मंथ सब दे दिया। उसके बाद कहते हैं कि मेल बताओ, तो यहाँ पर आपको इसको काटना होगा, यहाँ पर हमें लिखना होगा मेल। एक एक एक्चुअल और एक सही मेल आपके द्वारा दिया जाना चाहिए इस recruitment के लिए। अगर आप सही मेल दोगे तो कहीं ना कहीं तभी recruitment आप ले पाओगे, ठीक है। तो मैंने यहाँ पर अपना डेट ऑफ बर्थ सही दे दिया, मेल सही दे दिया, मोबाइल नंबर आप देख सकते हो सही दे दिया है। गेट ओटीपी पे करके मेरे को इसको वेरीफाई करना पड़ेगा। वैलिडेट आधार, आधार को भी सेम वेरीफाई करना पड़ेगा। याद रखें इंडिया देश में हो और आधार कार्ड नहीं है तो बनवा लो, उसके लिए मैंने वीडियो दे दिया है। आधार कार्ड एक आईडी है, इंडिया देश की सिटीजनशिप भी प्रूफ कर देता है वही आईडी, वही आईडी ये भी प्रूफ कर देता है कि ये कैंडिडेट इंडिया देश में का ही निवासी है। इस चीज़ को वो प्रूफ करता है वो आधार कार्ड। बेसिकली वो ये बताता है कि इस कैंडिडेट का बर्थ इंडिया में हुआ है, वो इस चीज़ के लिए होता है, या फिर इसके लिए भी माना जा सकता है कि उसकी डेट ऑफ बर्थ कि किस किस एज किस ईयर में उसका बर्थ हुआ, वो उस कागज़ उस डॉक्यूमेंट से पता लग जाता है, जो कि इंडिया में एक यूनिवर्सल डॉक्यूमेंट है, ठीक है। तो उसको आप जाकर चेकआउट कर लें, आधार कार्ड वाला वीडियो पहले उसे बनवा लें, उसके बाद उसके बाद आधार कार्ड होना ज़रूरी है इस वैकेंसी में apply करने के लिए, क्योंकि आधार कार्ड नंबर लिया जाएगा। अभी देखिए सबसे पहले आप देखो बिहार के आप नहीं हो कोई दिक्कत नहीं है, अदर स्टेट हो ठीक है, अदर स्टेट में आप जनरल से फॉर्म भरोगे। आप कौन से स्टेट से हो, दिल्ली से, गोवा से, गुजरात से, कहाँ से, किसी भी यूटी स्टेट से फॉर्म भरा जा सकता है। आप हैंडीकैप्ड हो, मैंने बोला नहीं। फिर आपसे बोला है कि आपका जेंडर क्या है, मेल फीमेल ट्रांसजेंडर, तीनों ही लोग फॉर्म डाल सकते हैं इस पर एज पर आधार। आधार पर आपका नाम क्या है मैंने बता दिया, आधार के हिसाब से आपका डेट ऑफ बर्थ क्या है, आधार कार्ड के हिसाब से आपका डेट ऑफ बर्थ क्या पता लग रहा है वो आपको यहाँ बताना है। फिर आपको यहाँ पर देना है आधार कार्ड नंबर। फिर इसके बाद आप लोगों को वैलिडेट आधार पर टिक करना होगा, जिससे कि आपका आधार कार्ड वैली वेरीफाई हो जाए। तो आप देखोगे मैंने इस पर सेव पे टिक किया और मेरे को यहाँ पता लगा कि आधार कार्ड मेरा वेरीफाई हो गया, कि मैंने सही आधार नंबर दिया है। थोड़ा मैं आगे बढ़ूंगा, इसी के अंदर ये कह रहे हैं कि ये कैप्चा लिखा है, इसको डाल दो। तो मैंने यहाँ से एक कैप्चा डाल दूंगा मैं, यहाँ से आप देख सकते हो ये कैप्चा जैसा लिखा हुआ है ऐसा वैसे ही डालते हैं। I agree टिक करना है कि मैंने जो भी सब दिया है सही दिया है, इसमें मुझे कोई भी चेंज नहीं करना। अभी आप देखोगे दोस्तों हमने सारी डिटेल तो भर दी है। अभी इसमें एक चीज़ और है, आपका मोबाइल नंबर हमने जो दिया है उसको हमने गेट ओटीपी करके अभी हमें इसको मोबाइल नंबर को भी वेरीफाई करना होगा। तो ये कह रहे हैं हमने ओटीपी आपके रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर जो आपने यहाँ दिया है उस पर हमने भेज दिया है, ठीक है। हमने जैसे ही खोला तो हमें पता लगा हमारे पास ओटीपी आ चुका है। जो ओटीपी हमारे पास आया है वो हमें यहाँ से देखना है और हमने देखा कि वो जो ओटीपी है वो है ये ओटीपी है, हमने इसको डाला यहाँ पर और हमने देखा कि क्या ये सही है, तो इन्होंने ओके क्लिक करा और उसके बाद देखा तो ये भी वेरीफाइड हो गया। आप देख सकते हो हमने सारी फील्ड भर दी है, मोबाइल नंबर भी वेरीफाई कर दिया हमने और आधार नंबर भी और एक एक डिटेल्स हमने यहाँ वेरीफाई कर दी। टिक करा, रजिस्टर पे क्लिक कर दिया। आप देखोगे मैं दिल्ली से फॉर्म भर रहा हूँ इस वैकेंसी पे, तो हम एंड तक जाएंगे पूरा प्रोसेस समझने।
Enter text again shown in code, तो ये जो लिखा हुआ है इसको मैं सही से डालना है। तो इसमें जो आप जे देख रहे हो वो J capital A B C D का है, आर बी और जी और यहाँ पर टू क्यू पी, सारे बड़े A to Z capital letters हैं, मतलब कि बड़े वाले हैं, तो वो आप देख पा रहे हो। रजिस्टर पे क्लिक करते हैं एक बार, देखते हैं हम इसके आगे जा पा रहे हैं नहीं। तो हमने इस पर जैसे ही टिक करा तो कह रहे हैं कि सक्सेस Registration, आपका Registration हो चुका है और आपको एक यूज़र आईडी हम दे रहे हैं। देखिए ये यूज़र आईडी आप लोगों को मैं बता दूं, इस यूज़र आईडी का आप लोग एक इमेज रख सकते हो। हालांकि ये जो यूज़र आईडी आप दे रहे हो यहाँ पे, ये आपको मेल पर भी पहुँच जाती है। यही जो आपका बिहार गवर्नमेंट एजुकेशन विभाग है ये आपको डायरेक्ट मेल कर देता है यही यूज़र आईडी, जिसकी मदद से आप लॉगिन कर सकते हो। Click here to set password, आपको इस पर टिक करना होगा, ठीक है। और आप देखोगे तो यहाँ पर आप लोगों को एक नया पासवर्ड बनाना पड़ेगा। तो मैंने यहाँ पर एक पासवर्ड बनाऊंगा मैं, ठीक है, और उसी पासवर्ड को दोबारा रीटाइप करूंगा। पासवर्ड बनाने के लिए करना क्या है, एक कैपिटल लेटर रखें पासवर्ड में, एक ए टू जेड तक में स्मॉल लेटर रखें, एक दो नंबर यूज़ कर लें, एक स्पेशल करेक्टर यूज़ कर लें, बस पासवर्ड बन जाएगा। ठीक है जी, आगे बढ़ रहा हूँ मैं इसी के अंदर। देख सकते हो ये कैप्चा लिखा था, इसको डाला, सेट पासवर्ड पे क्लिक करा। अब देखते हैं क्या सेट पासवर्ड में हमारा पासवर्ड सेट होगा। तो कह रहे हैं कि हमने ओटीपी आपके मोबाइल नंबर पे भेजा है। अब हम इसको कर देते हैं update पे क्लिक। ठीक है जी, अब ये कह रहे हैं enter the OTP send to mobile number. अब एक और ओटीपी हमारे को आया होगा, मतलब वन टाइम पासवर्ड जो एक ही दो चार मिनट के लिए ही होता है, उसके बाद फिर हमें दोबारा मांगना पड़ता है अगर हम उसको समय से नहीं डालते हैं। तो मैंने इसको डाल दिया। देखोगे दो महीने तक ही, दो, दो तो जो है आप लोगों के मिनट तक ही ये चलता है। थोड़ा आगे बढ़ेंगे इसी के अंदर, सेव पर टिक करते हैं तो आप देखोगे न्यू पासवर्ड आप लोगों का जो है आ, आठ से दस करेक्टर लॉन्ग होना चाहिए और कम से कम एक अपर केस लेटर होना चाहिए इंग्लिश का, और एटलीस्ट एक लोअर केस इंग्लिश का। और ठीक है, अब देखते हैं क्या हमने कोई गलती करी है, यानी कि हमने कोई गलती करी थी, हमने उसमें ए बी सी डी में हमें सबसे पहले एक अपर केस रखना है, रख लिया, बाकी हमें स्मॉल लेटर में रखने हैं सब। ठीक है जी, तो ये आपके हो गए। और फिर देखो मैं यहाँ पर कर रहा हूँ एक अपर लेटर रख देता हूँ, बाकी कुछ स्मॉल लेटर रख देता हूँ इसके अंदर। ठीक है, और नंबर रखूँगा, एक स्पेशल करेक्टर भी अपने पासवर्ड में रखूँगा, जिससे कि मैं आसानी से जिससे कि आसानी से लॉगिन कर पाऊँ। और मेरे को अपना पासवर्ड बनाने के लिए एक स्पेशल करेक्टर यूज़ करना है, नंबर यूज़ करना है, ए से लेकर जेड तक बड़े ए बी सी डी में से कोई एक नंबर, कोई एक वर्ड अल्फ़ाबेट, और बाकी छोटे ए बी सी डी वाले भी उठा लेने हैं। इस तरीके से यूज़ करना है। ठीक है, देख सकते हो आप लोग, एक बार फिर से दोबारा सेट ओ टी पी पे टिक कर रहे हैं हम, देखते हैं इस बार सेट होता है नहीं होता। Please enter text again shown, ठीक है, अभी देखिए भाई यहाँ पर ये जो टेक्स्ट में लिखा है मेरे को दोबारा से लिखना है। ये मतलब काफ़ी बार ये लोग एक ही चीज़ एंटर करवा रहे हैं। यूज़र आईडी तो मेरे को मिल गया, वो मेरे को अपने स्क्रीन पर दिख भी रहा है। तो ये एरर आपके साथ भी हो सकते हैं, ठीक है। ये हमने लिख दिया। अब हम दोबारा से वही पासवर्ड लिखेंगे जो हमने अभी क्रिएट किया था। सेट पासवर्ड पे हमने टिक करा फिर दोबारा से, और आपको अभी कह रहे हैं फिर से जो भी लिखा है शोन इमेज में जो आ रहा है उसको सही से डालो, ठीक है। ये मतलब देखिए कितनी गलतियाँ आ रही हैं इसके अंदर Registration के प्रोसेस में, आप देख सकते हो। चलिए अब हम एक बार जाते हैं डायरेक्ट मेल की तरफ। एक मेल में हम मेल खोलेंगे अभी सबसे पहले। तो मैंने देखिए सेट पासवर्ड ऑन, देखिए अभी अभी इनकी तरफ से एक मेल जो आया उसमें ये आया है कि set your password from the following link. इन्होंने बोला एक पासवर्ड सेट करो अपना। ये डायरेक्ट मेल आया है यहाँ पर बिहार एजुकेशन विभाग की तरफ से, और कह रहे हैं यहाँ पर अपना एक पासवर्ड जो है सेट करो। तो मैंने यहाँ पर क्लिक कर दिया है और जैसा कि मैं देख पा रहा हूँ मैं अब एक नया पासवर्ड सेट कर रहा हूँ। तो इसमें समय लगेगा, ठीक है दोस्तों, समय लग सकता है इस चीज़ में। तो हम अभी एक चीज़ और देखेंगे यहाँ पे। चलिए अब हम आते हैं डायरेक्ट लॉगिन के ऑप्शन पे।
अब देखिए मैं गया हूँ डायरेक्ट लॉगिन के ऑप्शन पे क्लिक करके कि देखते हैं आगे का प्रोसेस कैसे होता है। तो इन्होंने देखिए क्या बोला है मेरे को यहाँ पे, देखिए यहाँ पर कह रहे हैं यूज़र आईडी और यहाँ पर अपना पासवर्ड डालो, ठीक है, और एक कैप्चा डालो। तो मैं आपको दिखा रहा हूँ, यहाँ पर मैंने डाल दिया, यहाँ पर मैंने लॉगिन पे क्लिक किया। अभी फील्ड खाली है तो ये लॉगिन नहीं होगा, इसको हम करेंगे फॉरगॉट पे कि पासवर्ड हम भूल गए हैं। तो अब ये बोल रहे हैं कि अब देखिए रिकवर करने के लिए अपने पासवर्ड को यहाँ पे आपको डालना है पोस्ट, तो पोस्ट हमने डाल दिया। मोबाइल नंबर आपको यहाँ डालना होगा, ठीक है। अब ये कह रहे हैं डेट ऑफ बर्थ डालो, तो डेट ऑफ बर्थ में हमें यहाँ से फिर से खोलना होगा यही। देखो यहाँ डेट ऑफ बर्थ दे दिया है। अब हमें कैप्चा फिर दोबारा से डालना है। अब हम यहाँ पर करते हैं सेंड पे क्लिक, ठीक है। तो प्लीज़ सेट योर पासवर्ड, अब कह रहे हैं अपना पासवर्ड सेट करो। यहाँ से हम अपना पासवर्ड सेट करेंगे। अब हम सेट पासवर्ड पे क्लिक करते हैं। देखिए अब इन्होंने कहा है आपको जो नया पासवर्ड सेट करना है, इस पॉइंट को ध्यान से पढ़ेंगे हम। ये लिख रहा है, इसमें लिखा हुआ है कि आठ से दस करेक्टर आप लोगों को यूज़ करने हैं, ठीक है। लॉन्ग आप लोग बना सकते हो, मतलब मैक्स टू मैक्स आप लोग नए पासवर्ड में दस करेक्टर ही यूज़ कर सकते हो। विद एटलीस्ट आप लोगों को एक अपर केस लेटर रखना है इंग्लिश का ए टू जेड में से, एटलीस्ट एक लोअर केस रखना है इंग्लिश का ए से जेड तक, ठीक है। और एटलीस्ट एक आपको नंबर रखना है, ठीक है। तीन चीज़ें हो गई और एक इसमें स्पेशल करेक्टर बोला है इन्होंने, जिसमें आप लोग एट द रेट डॉलर और बाकी ये सारे सिंबल में से कोई भी एक यूज़ कर सकते हो, स्टार यूज़ कर सकते हो, हैशटैग यूज़ कर सकते हो, क्वेश्चन मार्क, इनमें से कोई भी, मतलब एक इस, आप देखिए आपको सिंपल समझ आया, मतलब कि हम चार चीज़ें अलग अलग यूज़ करेंगे। चार में से हमारा एक तो नंबर होगा, ज़ीरो से लेके नाइन और ज़ीरो से लेके नाइन तक कोई भी नंबर हो सकता है। तो दस नंबर ये हो गए, इनमें से कोई भी एक नंबर लेना है हमें। ए टू जेड में से कोई भी एक लेटर बड़े से रख, बड़े में रखना है, एक छोटे में रखना है। दो ये हो गए, एक, एक नंबर हो गया और एक स्पेशल करेक्टर। ये चार चीज़ों की मदद से हमें पासवर्ड बनाना है। मस्ट भी आपको इन्होंने कहा है मस्ट भी आठ से दस करेक्टर का होना चाहिए, मतलब आया तो आठ करेक्टर का हो या नौ का हो या दस का हो, ये इन्होंने कंडीशन इन्होंने दे दी है, ठीक है। तो हम इसी की मदद से अब पासवर्ड बनाने जा रहे हैं, तो आप लोग समझना अब कैसे होगा पासवर्ड क्रिएट। देखो एक हमने रख दिया यहाँ पे जो है अपर लेटर रख दिया, ठीक है। एक हमने स्मॉल लेटर रख दिया। अब तो हमने लेटर यूज़ कर लिए, स्मॉल और कैपिटल दोनों ही लेटर यूज़ कर लिए। अब हम स्पेशल करेक्टर यूज़ करते हैं, ठीक है। अब इसके बाद हमें नंबर डालने हैं, तो हमने वो भी डाल दिए, ठीक है। अब हम इसी तरीके से इसी चीज़ को यहाँ दोबारा डाल देंगे। और अब जो यहाँ पर कैप्चा लिखा है इसको देखते हुए हम यहाँ पर सेट पासवर्ड पर क्लिक करेंगे तो कह रहे हैं कि ओटीपी आप लोगों के मोबाइल नंबर पर भेजा गया है, तो उसको एक बार चेक करो। और इसको हमने update कर दिया। और अब हम दोबारा से ओटीपी देखेंगे कि इस बार ओटीपी क्या है। इसको सेव करते हैं एक बार। पासवर्ड अपडेटेड सक्सेसफुली। तो अब हमारा पासवर्ड बना है। तो इतना लंबा प्रोसेस क्यों हुआ? इसीलिए हुआ क्योंकि हमने जो पासवर्ड था उसमें हम एक आध लेटर जो है वो हम ज़्यादा एक्स्ट्रा ले रहे थे, जो कि हमारी गलतियाँ थी, ठीक है। अब हमें क्या करना है, हमारे मेल पर दोबारा जाना है। ये krp form का प्रोसेस थोड़ा सा लंबा जा सकता है, लेकिन एक एक चीज़ आपको समझाई जा रही है तो ध्यान से समझना। प्रोसेस लंबा हो सकता है, ठीक है। कैन नॉट बी ब्लैंक, ठीक है। तो हम यूज़र आईडी डालेंगे, हमें यूज़र आईडी पता है, हमें जो यूज़र आईडी मिली थी वही हमें डालनी होगी। यहाँ पे यूज़र आईडी हमने डाल दिया है। अब कह रहे हैं पासवर्ड, पासवर्ड वही डलेगा जो मैंने अभी बनाया था, ठीक है। अब थोड़ा आगे बढ़ेंगे इसी के आगे। अब हमें डाल देना है जो लिखा हुआ है, ये लिखा है nine N nine nine nine, तीन बार है, उसके बाद एट आएगा, उसके बाद यहाँ पर पी आ जाएगा। और अब एक बार लॉगिन करता हूँ मैं, तो देखो भाई पासवर्ड सेव कर दिया हमने, हमारी बेसिक इन्फॉर्मेशन हो चुकी है। अभी तो हमारा बहुत प्रोसेस इसके अंदर जाएगा। अभी Personal Detail है, क्वालि एजुकेशनल क्वालिफिकेशन डिटेल है, experience, photo signature upload, document upload, फिर फॉर्म फाइनलाइज होगा, इस तरीके से होगा। Document Upload सेक्शन में आपको tenth, twelfth marksheet, graduation marksheet, और अगर आप लोग मास्टर पास आउट हो वो वाली मार्कशीट, और अगर आप बिहार के हो तो Caste सर्टिफिकेट। एक चीज़ बता दूँ, बिहार के जितने भी बाहर से फॉर्म भर, भर रहे हो आप लोग जनरल से ही फॉर्म डालना, ठीक है। अभी तो पता ही नहीं है फॉर्म एक्सेप्ट होगा नहीं होगा, वो एंड तक पता लगेगा। तो हम डायरेक्ट आगे चल रहे हैं। इसके अंदर बेसिक इन्फो हो गई हमारी, डन, ग्रीन हो चुका है। Personal इन्फो पे हम डिटेल्स पर जा रहे हैं आगे। देखो यहाँ पर, यहाँ पर सारी चीज़ें आ रही हैं। मदर नेम अब यहाँ पर पूछा जा रहा है, तो मदर नेम हम यहाँ पे बताएंगे।
ठीक है जी। उसके बाद मैरिटल स्टेटस, मैरिड अनमैरिड दोनों ही लोग फॉर्म डाल सकते हैं इस वैकेंसी पे। आप देखोगे डेट ऑफ बर्थ यहाँ चला है, डेट ऑफ बर्थ हमारा आ गया है। एज हमारी फर्स्ट ऑफ जनवरी 2023 के हिसाब से हमारी ये एज आ गई है, उस दिन के हिसाब से एज एक्सेप्ट होगी इस वैकेंसी पे। थोड़ा मैं इसी में आगे बढ़ूंगा। नेशनैलिटी हमारा आ गया, सारा कुछ आ चुका है। करस्पॉन्डेंस Address, तो Address हम यहाँ पर देंगे। अब ये लो जी, मैंने Address यहाँ दे दिया है, पिन कोड यहाँ पर दे दिया गया है। अब मैंने बोला भाई मेरा परमानेंट और करस्पॉन्डेंस Address दोनों ही सेम है, इसको मैंने टिक करा। ब्लड ग्रुप आपका ए प्लस हो, ए माइनस, बी प्लस, जो भी इसके अंदर होगा वो आप लोग यहाँ से दे सकते हो, ठीक है। उसके बाद आइडेंटिफिकेशन मार्क, कोई बॉडी पर ऐसा मार्क तो नहीं है जो आपकी यूनिकनेस को बता रहा हो या कोई मार्क हो आपके बॉडी पे बताना है, नहीं हो तो एन ओ लिखे या फिर एन आई एल लिख दे, ठीक है। लिटरेसी एक्सपीरियंस, आपके पास कोई एक्सपीरियंस नहीं है इस पोस्ट के लिए, वो आपने पहले ही बता दिया। अब सेव पर क्लिक करना होगा, ठीक है। तो आपकी Personal Detail भी सक्सेसफुली जमा हो जाएंगी। आप थोड़ा आगे बढ़ेंगे तो Personal Detail में आप देख सकते हो सारी डिटेल हमने डाली है, सेव हमारी हो चुकी है, Personal Detail सेव सक्सेसफुली। चलिए भाई ठीक है। अब इसके आगे, इसके आगे हम जाएंगे फिर सेव पर, दोबारा हम सेव पर क्लिक करेंगे। इसके अंदर update हो गई हमारी यही डिटेल्स। अब इसके आगे गो टू होम पर जाते हैं दोबारा से। अब देखो Personal Detail हो गई। अब एक्सपीरियंस जो आपकी एजुकेशनल क्वालिफिकेशन यानी कि पढ़ाई वाली टेंथ ट्वेल्थ जो भी रहेगी तो उसको लेकर हम डाल देंगे। तो देखिए सेंट्रल बोर्ड, अभी देखिए जिसने भी जिस भी बोर्ड से किया है वही डालना है। सेंट्रल बोर्ड ऑफ, देखिए central board of secondary education से किया है तो उसको डालें। कौन से इंस्टीट्यूट से किया तो मैंने बोल दिया भाई ये मैंने कर लिया, मैंने बोल दिया दिल्ली गवर्नमेंट, ठीक है। मैंने बोल दिया दिल्ली गवर्नमेंट के इंस्टीट्यूट या स्कूल से मैंने इस चीज़ को कर दिया। इस पे इस स्पेशलाइजेशन कोई है इसके अंदर अगर हो तो बतानी है, नहीं तो छोड़ देनी है, इसमें हमें मिल नहीं रहा ऑप्शन। दूसरा आ जाता है सब्जेक्ट। सब्जेक्ट कौन से थे आपके पास टेंथ में, तो वो आपको इस, इस तरीके से बताने होंगे, कॉमा डालते रहना और इस तरीके से अपने सब्जेक्ट टेंथ वाले दे देना, ठीक है। इस तरीके से सब्जेक्ट डाले जाएंगे। पासिंग ईयर आपको यहाँ देनी होगी, जैसे मैंने बोल दिया कि भाई 2018 वो साल था जब मैंने इसको पास किया, आप देख सकते हो। उसके बाद मैंने परसेंटेज बता दी 87। अब ये बोल रहे हैं ट्वेल्थ की डिटेल दो, तो ट्वेल्थ की डिटेल हमने दे दी कि ये भी सीबीएसई से किया, ये भी दिल्ली गवर्नमेंट का स्कूल या इंस्टीट्यूट कह लो था ये। और इसमें मैंने जो किया, आपको पता है टेंथ में कोई स्ट्रीम जैसी जो कुछ होता नहीं, ट्वेल्थ में जाके आपका आर्ट्स साइंस कॉमर्स जैसी चीज़ें हो जाती है। तो मैंने बोल दिया साइंस सब्जेक्ट आपसे पूछेंगे तो मैंने बोल दिया फिजिक्स बोल दिया है, फिर मैंने बोल दिया है मैथ्स, फिर मैंने बोल दिया यहाँ पे केमिस्ट्री, और उसके बाद मैंने बोला आईटी, फिर मैंने बोला इंग्लिश, तो इन सब्जेक्ट्स को मैंने यहाँ रख दिया। उसके बाद मैंने बोला ये मैंने कर दिया था ट्वेंटी ट्वेंटी में, परसेंटेज वहाँ पे आई नाइन्टी टू, ठीक है। graduation पूछ रहे हैं आपसे, तो graduation को आपको बताना है किस बोर्ड से किया, तो मैंने बोल दिया दिल्ली यूनिवर्सिटी से किया मैंने graduation. आप पूछेंगे ये कहाँ, अब देखिए बोर्ड का आपको यहाँ पर बोर्ड का नाम देना है कि बोर्ड या यूनिवर्सिटी, यूनिवर्सिटी हो गई। अब दिल्ली यूनिवर्सिटी के आपको पता है काफ़ी सारे कॉलेज है, तो मैंने बोल दिया हिंदू कॉलेज। आप जानते हो हिंदू, हिंदू कॉलेज नाम का एक कॉलेज है जो कि डीयू में है, दिल्ली में। नहीं पता तो कोई दिक्कत नहीं है, आपको इस तरीके से बता रहा हूँ। Graduation in any other stream आपको टिक करना है और आपको बताना है कौन कौन से सब्जेक्ट आपके graduation में थे। तो मैंने वहाँ पर बोल दिया कि वही मेरा वहाँ पर बिजनेस था बीएसटी, तो मैं इसको बीएसटी कर देता हूँ। बीएसटी शॉर्ट में हम निकालेंगे, हम इस तरीके से जल्दी जल्दी डाल रहे हैं, आप लोगों को पूरा पूरा करना होगा, एक एक चीज़ को सही से डालना है, ठीक है भाई, इस तरीके से डालना होगा सबको। और एक हमने यहाँ पे हिस्ट्री कर दिया है, ठीक है। जो भी आपने graduation में पढ़े सब्जेक्ट उसको यहाँ मेंशन करेंगे, ईयर डालेंगे, जैसे बीस हो गया था तो ये तेईस साल में graduation हुआ था, ये तेईस में, ठीक है। उसके बाद यहाँ पर आया था परसेंटेज, तो ये तेईस हमने डाल दिया यहाँ पे परसेंटेज। आप देखोगे परसेंटेज हमने दे दी एट्टी फाइव। अब इसके बाद बोल रहे हैं पोस्ट graduate, मास्टर अगर कराए किसी ने तो वो यहाँ पर बताएंगे और उसको इस तरीके से भर देंगे। मैंने इसको सेव कर दूंगा यहीं से। मिनिमम मेरे से graduation मांगी जा रही है, पोस्ट graduate अगर मैं हूँ तो मैं उसको भी दे दूंगा, अदरवाइज इसको छोड़ सकते हैं हम, ठीक है। किसी पर भी स्टार नहीं है, इस बात का ध्यान रखेंगे। अब इसके अंदर हमें करना है सेव, फिर हम सेव करेंगे तो ये हमारी जानकारी सेव हो जाएगी। आप देखोगे लिखी है क्वालिफिकेशन डिटेल आप लोगों की सेव हो चुकी है। थोड़ा हम आगे बढ़ेंगे इसी के अंदर, तो आप इसके आगे बता, अब फिर फिर आपको जाना है होम पर वापस। फॉर्म भरने का प्रोसेस लंबा जाएगा, इस बात का ध्यान रखेंगे। इस, इस, इस फॉर्म के अंदर एक्सपीरियंस की बात करें तो एक्सपीरियंस वाले तरीके पे फिर जाते हैं हम दोबारा, ठीक है। आपने एक्सपीरियंस कराया तो बताओ कि किधर जाके एक्सपीरियंस करा, कब से कब तक किया और किस जॉब पे किया, आपको वो सब बताना होगा। गवर्नमेंट था वो या फिर नॉन गवर्नमेंट जगह थी वो जहाँ आपने एक्सपीरियंस किया, वो सब चीज़ें आपको यहाँ पे बतानी है। तो एक्सपीरियंस वाला हम खाली छोड़ रहे हैं, एक्सपीरियंस हमारा है नहीं इस पोस्ट पे। फोटो और सिग्नेचर, तो फोटो अपलोड होगी यहाँ पे आप देख सकते हो। फोटो वाले ऑप्शन में मैं आ गया हूँ। फोटो दो सौ से लेकर तीन सौ, दो सौ तीस पिक्सल मेनली, मतलब कह रहे हैं फिफ्टी के बी से कम रखो उसको, और इस फोटो को यहाँ पर अपलोड कर सकते हैं। तो फोटो पर हम यहाँ पर क्लिक करेंगे, डाउनलोड सेक्शन में जाएंगे। यहाँ पर आप देखोगे मैं इधर आ गया हूँ, इस तरीके से मैंने इसको करा और update फोटो पे एक बार टिक करेंगे तो देखते हैं आगे क्या होता है। नो फाइल चूजेज, मतलब हमारा जो फोटो हमने यहाँ डाला वो फोटो जो है कहीं ना कहीं वो साइज वाइज फिफ्टी के बी से बड़ा है, हमें रखना है छोटा। तो हम दोबारा से यहाँ पर ढूंढेंगे फाइल। ये देखिए हमने एक फाइल यहाँ पर ढूंढ लिया, ये, ये फोटो ढूंढ लिया हमने, ये डोनाल्ड ट्रंप का फोटो है। एक बार फिर से हम update करने की तरफ बढ़ रहे हैं आगे।
नो फाइल चूजन, ठीक है। प्रिफेयर्ड इन्होंने एक डायमेंशन रखा है जिसको इन्होंने रखा है 200 से 230 केबी के बीच में इन्होंने एक डायमेंशन रखा है। Photo has been updated successfully. देखिए फोटो हमारा यहाँ update हो गया, आप देख सकते हो फोटो हमारा यहाँ आ चुका है, ठीक है। देख रहे हो आप लोग सभी, आपको दिख रहा होगा। आगे बढ़ूंगा, सिग्नेचर की बात करेंगे तो सिग्नेचर में आप देख सकते हो सिग्नेचर इनको चाहिए 20 केबी से कम में, मतलब कि 20 केबी से कम उसका अगर साइज़ होगा तो वो सिग्नेचर एक्सेप्ट होगा। चलिए हम यहाँ पर सिग्नेचर ढूंढ लेते हैं जिसका साइज़ इसी तरीके का हो। तो हमने देखा ये 3 केबी का एक फाइल मिला है, इसको हमने यहाँ लिया और update सिग्नेचर पर टिक करा। देखते हैं ये अपलोड होता है नहीं होता। तो आप देखोगे ये सिग्नेचर भी अपलोड हो गया है। इसके बाद हमने ये सब update करने के बाद ये सब हमारा ये फोटो और सिग्नेचर हमारा यहाँ डल गया है और आप देख सकते हो दोनों ही update हो चुके हैं। अब हमें ये देखिए सिग्नेचर भी हमारा update हो गया है। अब हमें जाना है गो टू होम, वापस से जाना होगा, ठीक है। फोटो सिग्नेचर पर टिक हो गया, एक्सपीरियंस पर टिक नहीं हुआ, हमारा एक्सपीरियंस इसमें हमारे पास है ही नहीं। डॉक्यूमेंट अगर कोई अदर कोई देना हो तो आप यहाँ से दोगे। जैसे आप इस पर आओगे तो आप देखोगे यहाँ पर आपसे कह रहे हैं टेंथ का मार्कशीट, ठीक है, टेंथ का पासिंग सर्टिफिकेट मार्कशीट, ये स्टार लगे हैं, इसका मतलब ये सब देने जरूरी है। कह रहे हैं कि 400 केबी से उसका कम साइज़ रखा जा सकता है और ये सब देना है। सर्टिफिकेट नंबर यहाँ लिखा जाएगा आपके द्वारा, पीडीएफ फॉर्मेट रखें, 400 केबी से कम रखें। इन सारी फाइलों को पीडीएफ में रखना है और 400 केबी से कम में रखना है। चलिए ठीक है, तो इतना समझ आ गया होगा। तो मैंने इस वाले फाइल को उठाया यहाँ से, इसको उठा लिया यहाँ से और इसको ऐसे करा मैंने अपलोड। अब देखोगे यहाँ पर ये फाइल अपलोड हो गई है और उसके बाद हमें यहाँ पे कुछ नहीं करना। उसके बाद हमें यहाँ पर सिर्फ सर्टिफिकेट नंबर डाल देना है। ये लो जी सर्टिफिकेट नंबर आ गया। फिर टेंथ का हमें मार्कशीट दे देना है यहाँ पे, तो टेंथ का मार्कशीट हम यहाँ ढूंढ लेंगे हमारा कहाँ पर है। तो हमें ये मिल चुका है, इसको हमने ऐसे टिक करा और इसको भी हमने यहाँ अपलोड कर दिया। इसका सर्टिफिकेट नंबर हमने यहाँ से इसको भी दे दिया। फिर थोड़ा आगे बढ़े, हमने देखा कि ट्वेल्थ का हमसे बोल रहे हैं कि ट्वेल्थ का सर्टिफिकेट दो और ट्वेल्थ का मार्कशीट दो। तो हम फिर दोबारा यहाँ गए और फिर हमने यहाँ से ढूंढा अपनी फ़ाइल को, तो हमारी फ़ाइल यहाँ मिल गई और इसके बाद हमने इसको ओपन कर दिया और इसका भी हमने सर्टिफिकेट नंबर यहाँ पर दे डाला। उसके बाद ये कहते हैं टेंथ का मार्कशीट दो, ट्वेल्थ का मार्कशीट दो, तो ट्वेल्थ का मार्कशीट हमें यहाँ ढूंढना होगा। जैसे मुझे ये मिल चुका है, मैंने इसको टिक करा, ओपन किया और इसको ये भी अपलोड हो गया। और उसके बाद मैंने यहाँ पर इस तरीके से इस इस सर्टिफिकेट का नंबर डाल दिया। उसके बाद कहते हैं graduation का आप लोगों को यहाँ पे सर्टिफिकेट देना है कि आप पास कर गए हो, ठीक है। तो उसका सर्टिफिकेट हम यहाँ ढूंढेंगे। 400 के बी से कम उसका फाइल साइज़ होना चाहिए, इस बात का ध्यान रखना है। और अगर आपकी फ़ाइल का साइज़ ज़्यादा है तो उसका फ़ाइल का साइज़ पहले तो आप उसको कम कर लो, ठीक है। और कम करने के लिए वीडियो पहले ही दिया गया है लोगों को, तो वो आपके द्वारा देखा जा सकता है, जिससे कि आप लोग देखोगे तो आपको समझ आएगा कि कैसे हमें वो चीज़ अपलोड करनी है, ठीक है।
तो हम रैंडम सी उठा रहे हैं फाइल यहाँ पे, आप लोगों को अपनी एक्चुअल फाइल को उठा के ही डालना है। आप देख सकते हो यहाँ पे थोड़ा आगे बढ़ेंगे, हमें यहाँ पे सर्टिफिकेट नंबर देना है। उसके बाद ये graduation मार्कशीट हो चुका है। अब पोस्ट graduation सर्टिफिकेट यहाँ पर है, इसको स्टार लगा हुआ है। हालांकि ये स्टार क्यों है मेरे समझ नहीं आया, क्योंकि पोस्ट graduate तो हमारे पास क्वालिफिकेशन है ही नहीं, हम इसके लिए कैसे दे सकते हैं, हमारे से तो मिनिमम graduation मांगी जा रही है इस पोस्ट के लिए। तो फिर भी हम इधर एक बार ऐसे ही करते हैं कि हम दो डॉक्यूमेंट यहाँ पर फिर भी दे डालते हैं। तो हमने इसको दे दिया है यहाँ पे और हमने इसका सर्टिफिकेट नंबर लिख दिया है, इस तरीके से लिख दिया है। और इसके बाद हमने पोस्ट graduation मतलब हो जाता है मास्टर डिग्री, मास्टर डिग्री को पोस्ट graduation क्या कह दिया जाता है, तो वही चीज़ें हैं ये। उसके बाद थोड़ा इस तरीके से देनी है। उसके बाद हमें सेव पर क्लिक करना होगा और आप देखोगे कि यहाँ पर सेव के बाद क्या होता है वो हम देखते हैं आगे। update अपलोडेड सक्सेसफुली, मतलब कि हमारे सही से सारे Document Upload हो चुके हैं। हम इन सबको व्यू कर सकते हैं, खोल खोल कर देख सकते हैं। ये इन्होंने क्या दिया है, इन्होंने कहा है सब चीज़ें अपलोड हो गई, ठीक है। अभी अगर मैं ये दोनों चीज़ें नीचे वाली छोड़ देता तो मेरे को कुछ लिखा नहीं आता, क्योंकि मेरे लिए सिर्फ graduation ही चाहिए इस पोस्ट पर, ये आप लोगों को मैंने पहले ही बताया, ठीक है। तो ये पोस्ट हमने ये सब सिलेक्ट कर लिया, उसके बाद हम इसको करेंगे क्लोज। देखिए अब ये हमारा सारा अपलोड हो गया है। एक बार हम इसको व्यू करेंगे। देखिए इन्होंने व्यू का ऑप्शन इसलिए रखा है कि आपको व्यू करना ज़रूरी हो जाता है। एक बार व्यू करेंगे सारी फाइलों को, एक बार व्यू करना ज़रूरी हो जाता है। देखिए टाटा स्टील आ गया यहाँ पे, ये एक और फाइल हमारे सामने भी खुलेगा। ये देखो यहाँ पे ये सी टेट का किसी का मार्कशीट है। तो सारी चीज़ें आपके सामने आ गई हैं, आप देख सकते हो सब अपलोड हो चुका है। अब हम इसके लिए बैक नहीं करेंगे, हम इसके लिए क्या करेंगे, हम इस पर क्लोज पे टिक करेंगे और हम इस पर ओके पे कर देंगे क्लिक। अब देखते हैं आगे क्या होता है। अब देखिए अब यहाँ पर क्या लिखा है, आपने डॉक्यूमेंट भी सही से, अब फाइनलाइज एप्लीकेशन फॉर्म आप देख सकते हो मैंने ये सारे Document Upload करे। Caste सर्टिफिकेट मैंने इसलिए अपलोड नहीं किया क्योंकि मैं बिहार का हूँ नहीं, तो मेरे को ये चीज़ नहीं देनी। बाकी सारे रेसिडेंशियल मेरे को बिहार का मैं हूँ नहीं, तो मुझे ये भी नहीं देना। सिंपल सी बात है, मुझे फाइनलाइज करना होगा फॉर्म को, फॉर्म को फाइनल सबमिट करना होगा। तो उसके लिए मैं आगे बढ़ रहा हूँ, आप देख सकते हो। फिर एक और ओटीपी आएगा। फाइनल करने से पहले, फॉर्म को फाइनल करने से पहले मैंने बोल दिया मैं डिक्लेयर कर रहा हूँ मैं इंडिया का सिटीजन हूँ और मैंने जो भी डिटेल्स दी है वो सारी सही है, कोई गलती हो तो मेरे खिलाफ एक्शन लिया जाता है। ये, ये सारी ऑप्शन मैंने यहाँ पर दे दी है, ठीक है। उसके बाद आप दोस्तों देखोगे final submit to go to home और क्लिक टू प्रीव्यू। प्रीव्यू करके आप लोग पूरा फॉर्म देख सकते हो। मैं एक बार प्रीव्यू ज़रूर करूँगा आप लोगों को दिखाने के लिए आपकी आपका फॉर्म कैसा भरा गया है। तो देखो ये पूरा फॉर्म आ चुका है, ड्राफ्ट कॉपी आ चुकी है पूरे फॉर्म की, क्या कुछ दिया गया आपके द्वारा। चलिए ये तो प्रीव्यू था, हमने प्रीव्यू देख लिया फॉर्म का। इसके बाद मैंने इस पर टिक कर दिया ऐसे, और नीचे भी आप देख सकते हो पूरे फॉर्म आपके सामने यहाँ पर भी दिखाया गया है। अब मैं इसको फाइनल सबमिट पर टिक करूँगा। अब ये कह रहे हैं ओटीपी आपके जो मोबाइल नंबर पर आया उसको डालो। तो हमने एक बार देखा ओटीपी दोबारा आ चुका है ये वाला।
और इस तरीके से डाला रिसेंड ओटीपी या सेव, सेव पर क्लिक करेंगे हम यहाँ पे। तो आप देखोगे यहाँ से अब ये कह रहे हैं कि रिसोर्स पर्सन के लिए आपका फॉर्म apply हो गया, आप यहाँ से प्रिंट निकाल सकते हो। मैंने इस पर प्रिंट पे क्लिक करना है, इसका फाइल का नाम रख दूंगा मैं KRP की रिसोर्स पर्सन फॉर्म, ठीक है। और पीडीएफ में से, सेव कर लेते हैं। डाउनलोड सेक्शन में इस फाइल को हमने इसको यहाँ से डाल दिया, तो हमारे डिवाइस के डाउनलोड सेक्शन में चली गई, सारी डिटेल्स हमारी यहाँ आ गई। तो ये फॉर्म हमारा जमा हो गया। अब मैं इससे एक बार इस एक स्टेप बैक आऊँगा तो आप देखोगे तो हम इससे बैक आ रहे हैं तो हमें दिख रहा है कि हमारा फॉर्म जमा हो गया, फाइनल सबमिट पर टिक हो चुका है, कोई फीस चार्ज नहीं हुई है इस पोस्ट पर apply करने के लिए। और देख सकते हैं सारे पॉइंट पर चेकलिस्ट हो गई कि सब चीज़ें हो चुकी हैं। Print Form पर दोबारा क्लिक करा जा सकता है, हालांकि मैंने प्रिंट ले लिया है फॉर्म का। इस तरीके से apply होगा KRP vacancy पर। टोटल वैकेंसियों की संख्या 534 है, जो एक्चुअल है। करेंटली वैकेंसियां अभी बढ़ेंगी, बाकी वैकेंसी अभी वैकेंट है जो कि अभी और आने वाली हैं बिहार स्टेट में ही। अब देखिए जैसे मैंने दिल्ली से इस वैकेंसी पे फॉर्म डाला, इसका मतलब क्लियर हो जाता है इस वैकेंसी पे All India लोग फॉर्म डाल सकते हैं। दिल्ली या फिर हरियाणा के और कर्नाटका और महाराष्ट्र वालों को इसमें जनरल से फॉर्म डालना है, इस बात का ध्यान रखना है आप लोगों को, ठीक है। कोई डाउट आपको लगा हो apply करते समय तो कमेंट में बता देना। इस जानकारी को पूरे विश्व में, पूरे world में पहुंचाना लोगों तक, खासकर इंडिया के एक एक लोगों तक। मैं आपसे मिल रहा हूं जल्द ही, तब तक के लिए आप सभी का धन्यवाद।